गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SSC solutions with Anuj. आज हम बुक्स और जो ऑथर्स हैं 2024 के जो इम्पोर्टेंट बुक्स और ऑथर्स हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन है who is the author of book Nation Calling. जो बुक है नेशन कॉलिंग उसके ऑथर कौन है? उसके ऑथर हैं <clears throat> सोनल गोयल। देखो याद कैसे रखोगे, याद रखने की ट्रिक है, सोने के लिए क्या किया, कॉल किया, कॉल से क्या हो जाएगा आपका नेशन कॉलिंग, और किसके लिए किया, सोने के लिए, तो सोने से हो जाएगा सोनल गोयल। तो जो हमारी बुक है नेशन कॉलिंग उसके ऑथर कौन हो जाएंगे, सोनल गोयल। ठीक है, उसके बाद देखते हैं ये बुक रिलीज किसने की थी, जो यूनियन मिनिस्टर हैं किरण रिजिजू उन्होंने की थी। और जो नेशन कॉलिंग है वो प्रोवाइड करती है information related to UPSC civil service examination. ठीक है, हमने बस इतना याद रखना है जो सोनल गोयल है उनकी बुक का नाम क्या है, नेशन कॉलिंग, सोने के लिए कॉल किया तो वो नेशन कॉलिंग। ठीक है, उसके बाद अगली बुक का नाम है वाई भारत मैटर्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है। जो भारत मैटर्स है उसके पुस्तक के कौन है, एस जयशंकर। तो कैसे याद रखोगे, जय हो भारत की, जय हो भारत की, जय हो भारत की क्या हो, जय हो, जय से हो जाएगा जयशंकर और भारत से हो जाएगा भारत मैटर्स। ठीक है, उसके बाद देख लेते हैं अगली पुस्तक का नाम। अगली पुस्तक का नाम है ट्वेल्थ फेल। ट्वेल्थ फेल किसने लिखी है, तो जो ट्वेल्थ फेल है वो लिखी है अनुराग पाठक ने। अनुराग पाठक ने क्या लिखी है, ट्वेल्थ फेल, ये याद रखना है। ठीक है, उसके बाद आता है ये जो ट्वेल्थ फेल है ये किस चीज़ पे बेस है, based on the life of IPS Manoj Sharma. और इसी ट्वेल्थ फेल को क्या मिला है, बेस्ट फिल्म अवार्ड मिला है सिक्सटी नाइन्थ फिल्म फेयर अवार्ड से। और इसके जो फिल्म प्रोड्यूसर हैं वो कौन है, विधु विनोद चोपड़ा। आपने याद रखना है, एक तो जो बुक है ट्वेल्थ फेल वो किसने लिखी है, अनुराग पाठक ने लिखी है। उसको क्या मिला है, बेस्ट फिल्म अवार्ड मिला है किस उसमें, सिक्सटी नाइन्थ फिल्म फेयर अवार्ड्स 2024 में। और इस फिल्म के प्रोड्यूसर कौन है, प्रोड्यूसर हैं विधु विनोद चोपड़ा। ठीक है, उसके बाद आता है question number fourth, by whom has the book titled a democracy in retreat revisiting the ends of power been written. ठीक है, एक democracy in retreat revisiting the ends of power नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये जो पुस्तक है ये किसने लिखी है, अश्विनी कुमार जी ने। किसने लिखी है, अश्विनी कुमार ने। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट बुक आती है <clears throat> who has been written the book named Pranab my father a daughter remembers. जो प्रणब मुखर्जी हैं उनके बारे में लिखी गई है उनकी डॉटर ने, तो उनका नाम क्या हो जाएगा, उनका नाम हो जाएगा शर्मिष्ठा मुखर्जी, ठीक है। तो ये याद रखना है, शर्मिष्ठा मुखर्जी ने क्या लिखी है? प्रणब मुखर्जी के बारे में बुक लिखी है। उसके बाद आता है question number six, whose biography, autobiography, sorry, whose autobiography is the book titled Nilavu Kudicha Simangal, ठीक है। नीलावु कुदिचा सीमांगल नामक पुस्तक किसकी आत्मकथा है? तो ये आत्मकथा है एस सोमनाथ की। किसकी है? एस सोमनाथ की, ठीक है। ये ध्यान रखनी है, इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जो इसरो के चीफ है ना वो है एस सोमनाथ, उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी है नीलावु कुडीचा सीमंगल, ठीक है। The autobiography is written in Malayalam language, और जो एस सोमनाथ है वो क्या है? करंट चेयरमैन है इसरो के, इसलिए ये बुक आपके लिए क्या हो जाती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसके बाद अगली बुक का नाम क्या है? अगली बुक का नाम है A book based on the former president Doctor APJ Abdul Kalam, who has written the book titled APJ Abdul Kalam Memories Never Die. जो APJ Abdul Kalam जी हैं उनकी जो मेमोरीज हैं वो कभी भी नहीं मर सकती। तो ये बुक लिखी है डॉक्टर वाई एस रंजन ने और शरद चांद ने। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बोथ, ठीक है। सॉरी, ये लिखी है हमारी डॉक्टर नाजेमा मरियाकर ने और डॉक्टर वाई एस रंजन ने, ठीक है। उसके बाद आता है देखो, this book in the English translation of Tamil Nadu, ठीक है। This book is written by doctor Nazema and eminent ISRO scientist doctor Y S, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, by whom the book titled India movements changing power equations around the world have been written. तो इंडियाज मूवमेंट चेंजिंग पावर ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है मोहन कुमार के द्वारा। किसके द्वारा? मोहन कुमार के द्वारा लिखी गई है। उसके बाद नेक्स्ट बुक आती है India's finance minister from independence to emergency. India's finance minister from independence to emergency उन्नीस सौ सैंतालीस से 1977, ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है ए के भट्टाचार्य जी के द्वारा। किसके द्वारा? ए के भट्टाचार्य। उसके बाद अगली पुस्तक आती है by whom has the book titled Vajpayee the ascent of Hindu right 1924 से 1977, ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है अभिषेक चौधरी के द्वारा, ठीक है। उसके बाद आता है Odia version of the book titled Gita Acharan, ये किसके द्वारा लिखी गई है? के शिव प्रसाद। गीता आचरण के शिव प्रसाद। उसके बाद अगली बुक आती है smoke and ashes writers journey through opium hidden history, ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है अमिताभ घोष के द्वारा। कौन सी? स्मोक एंड ऐश। देखो ऐसे याद रख लो, ऐश और घोष, ठीक है, घोष और ऐश, ठीक है। तो ये अमिताभ घोष।
उसके बाद आता है, देखो कुछ अमिताभ घोष की इंपॉर्टेंट बुक देख लेते हैं, इनके बारे में हमेशा पूछी जाती हैं। सबसे पहली है सी ऑफ पॉपीज, दूसरी है जंगलनामा, तीसरी है river of smoke, the Calcutta chromosome, shadow lines, circle of reasons, living mountain. सारी याद रखनी है, कौन सी कौन सी? सी ऑफ पॉप्स, एक तो इंपॉर्टेंट है जंगलनामा, एक है शेडो लाइंस और एक है लिविंग माउंटेन, ठीक है। उसके बाद आता है who is the author of book Kashmir travels, ठीक है, Kashmir travels in paradise on earth, तो ये लिखी है रमेश भट्टाचार्य जी ने। किसने? रोमेश भट्टाचार्य जी। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 14, एक समंदर मेरे अंदर, एक समंदर मेरे अंदर, ये पुस्तक किसने लिखी है? तो ये जो पुस्तक है ये लिखी है संजीव कुमार जोशी ने। देखो उनके अंदर इतना जोश है कि उन्होंने ये बोल दिया एक समुंदर मेरे अंदर, तो किसने लिखी है? संजीव कुमार जोशी, ठीक है। लॉन्च किसने करी है? लॉन्च करी है national security adviser Ajit Doval और जो cds जनरल हैं अनिल चौहान, उन दोनों ने इसको लॉन्च किया है। उसके बाद नेक्स्ट बुक है who is the author of book brave heart of Assam Lachit Barphukan, ठीक है, ब्रेव हार्ट ऑफ आसाम, तो ये लिखी है अरुण कुमार दत्ता ने। किसने लिखी है? अरुण कुमार दत्ता ने। उसके बाद आती है question number sixteen, do different the untold Dhoni on the biography of former Indian captain Mahendra Singh Dhoni. तो धोनी के बारे में किसने लिखी है? ये लिखी है जॉय भट्टाचार्य और Amit Shah, both of the above. किस किसने? जॉय भट्टाचार्य और अमित सिन्हा, ठीक है। अब देखो बायोग्राफी देख लेते हैं कुछ फेमस प्लेयर्स की जो पूछी जाती हैं। Believe what life and cricket taught me Suresh Raina, playing it's my way Sachin Tendulkar, the test of my life Yuvraj Singh, a century is not enough Sourav Ganguly, no spin Shane Warne, six machine ये लिखी थी क्रिस गेल ने, और 281 एंड बियॉन्ड ये है वीवीएस लक्ष्मण की। दोबारा देख लेते हैं, believe what life and cricket taught me Suresh Raina, playing it's my way Sachin Tendulkar, test of my life Yuvraj Singh, a century is not enough Sourav Ganguly, no spin Shane Warne, six machine Chris Gayle और 281 एंड बियॉन्ड वीवीएस लक्ष्मण, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं artificial intelligence and the national security at the defence literature festival Kalam and Kavach in Pune, Kalam and Kavach in Pune, तो ये किसने लिखी है? cds अनिल चौहान ने, ठीक है, artificial intelligence CDS Anil Chauhan. उसके बाद आती है राम मंदिर, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक सजी विरासत, एक सजी विरासत, राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक सजी विरासत, ये लिखी है आरिफ मोहम्मद खान ने। किसने? आरिफ मोहम्मद खान।
ठीक है। Who has released the book Modi energizing a green future? Modi energizing a green future ये किसके द्वारा रिलीज की गई है? भूपेंद्र यादव जी के द्वारा। ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, what is the theme country. देखो which is the theme country in the forty seventh Kolkata book fair to be held in January 2024। तो थीम कंट्री पूछी गई है, कौन सी है? ब्रिटेन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। ठीक है। उसके बाद आता है who is the author of the book titled an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy. एक uncommon love early life of Sudha and Narayan Murthy, ये किसके द्वारा लिखी गई है? चित्रा बनर्जी के द्वारा। ठीक है। उसके बाद है अगला question, who is the author of book inspiration for graphic design from India. Inspiration from graphic design from India ये लिखी है जया जेटली ने। ठीक है। उसके बाद आती है book Gandhi a life in a three campaign, ये लिखी है M J Akbar. Gandhi a life in three campaign किसने लिखी है? <clears throat> एम जे अकबर। ठीक है। उसके बाद है question number next, nine incomparable years of Haryana government the rise of new and vibrant Haryana, ये लिखी गई है जगदीप धनखड़ के द्वारा। ठीक है, जो कि गवर्नर हैं हरियाणा के, सीएम है मनोहर लाल खट्टर। उसके बाद है who has release the first volume of political history of Assam उन्नीस सौ सैंतालीस से 1971, ये किसके द्वारा है? ये है हेमंत बिस्वा शर्मा के द्वारा। ठीक है। उसके बाद आता है next question, who received Vyas Samman. देखो इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि इसको व्यास सम्मान मिला था 2023 में। यादें यादें और यादें, मेमोरीज मेमोरीज एंड मेमोरीज, तो इसके कौन है? पुष्पा भारती। देखो फूलों की यादें होती हैं तो पुष्पा भारती। ठीक है। उसके बाद है question number 28, who is the author of book title breaking the mould remain India economic future. तो both A and B, Raghuram Rajan और रोहित लांबा, रघुराम राजन और रोहित लांबा। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर 29, ये दिया गया है Srirangam the responsive kingdom of Rangaraja. ठीक है, रंगराजा, तो ये किसके द्वारा की गई है? नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 30, who has written the book welcome to paradise. जो वेलकम टू पैराडाइज है वो पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? वो लिखी गई है ट्विंकल खन्ना के द्वारा। वेलकम टू पैराडाइज, ट्विंकल ने क्या किया? वेलकम किया, तो वेलकम टू पैराडाइज। ठीक है। उसके बाद अगली बुक आती है द बाबरी मस्जिद राम मंदिर डिलेमा। ठीक है, द बाबरी मस्जिद राम मंदिर डिलेमा, ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है माधव गोडबोले। किसके द्वारा? माधव गोडबोले के द्वारा।
उसके बाद अगली पुस्तक है फोर स्टार ऑफ डेस्टिनी। तो four star of destiny M M Naravane, ठीक है, four star of destiny M M Naravane. उसके बाद अगली पुस्तक है हमारी द बुक संस्कृति के आयाम, ठीक है, ये किसके द्वारा है? ये है मनोरमा मिश्रा जी के द्वारा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पुस्तक आती है which author has won sixth Rabindranath Tagore literary award for the book salt and pepper. देखो S P S P Sukrita Paul Kumar, salt and pepper, और इनको क्या मिला है? छठा रविंद्रनाथ टैगोर लिटरेरी अवार्ड मिला है इनकी इस पुस्तक के लिए। उसके बाद आखिरी पुस्तक है सद्भावना की सरिता नरेंद्र मोदी। तो ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है डॉक्टर जशभाई पटेल के द्वारा। किसके द्वारा? डॉक्टर जशभाई पटेल, ठीक है। हमारी पार्ट वन हुआ कंप्लीट, पार्ट टू करेंगे कल। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।